नमस्कार साथियों, डिक्टेशन लीगल शब्दों पर आधारित है जो 80 शब्द प्रति मिनट की गति से बोली जाएगी। डिक्टेशन ठीक पाँच सेकंड बाद स्टार्ट होगी। स्टार्ट। अपकृत्य विधि विद्वेषपूर्ण अभियोजन के लिए विद्वेष का होना तथा युक्तियुक्त और अधिसंभाव्य हेतुक का न होना दोनों ही अलग अलग सिद्ध करने होते हैं विराम। युक्तियुक्त और अधिसंभाव्य हेतुक के न होने मात्र से यह निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता कि अभियोजन विद्वेषपूर्ण है विराम। इसी प्रकार इस तथ्य मात्र से कि अभियोजन विद्वेष से प्रेरित था, यह निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता कि अभियोजन के लिए युक्तियुक्त और अधिसंभाव्य हेतु नहीं था विराम पैरा। अपकृत्य विधि नुकसानी के लिए वाद कारित क्षतियों की नुकसानी के वाद में सफल होने के लिए प्रतिवादी का संपूर्ण दोष साबित करने का भार वादी पर होता है विराम पैरा। अपकृत्य विधि विद्वेषपूर्ण अभियोजन यह साबित करने का भार पूर्णतः प्रतिवादी पर होता है कि वादी पर उक्त वाद अभियोजन चलाने के लिए कोई युक्तियुक्त और अधिसंभाव्य हेतु था विराम पैरा। अपकृत्य विधि सपठित दंड संहिता 1860 धारा चार सौ सैंतालीस दांडिक अतिचार विवादास्पद भूमि पर वादी का कब्जा होना और प्रतिवादी द्वारा उस पर बलपूर्वक कब्जा करने का प्रयत्न करना विराम। चूंकि प्रतिवादी का ऐसा कार्य दोषपूर्ण है, अतः वादी की बजाय वह प्रतिवादी स्वयं ही दांडिक अतिचार का दोषी है विराम पैरा। अपकृत्य विधि विद्वेषपूर्ण अभियोजन विद्वेषपूर्ण और युक्तियुक्त तथा अधिसंभाव्य हेतुक का अभाव सपठित साक्ष्य अधिनियम अठारह धारा तीन, ये दोनों ही ऐसे वस्तुपरक तथ्य नहीं हैं जिन्हें वादी प्रत्यक्ष साक्ष्य से सिद्ध कर सकता हो विराम। ये चूंकि भागतः व्यक्तिपरक हैं जिनका संबंध प्रतिवादी की मनःस्थिति से है। अतएव वादी को यथासंभव तथ्यात्मक साक्ष्य से प्रतिवादी की मनःस्थिति को साबित करना चाहिए। विराम पैरा। प्रतिवादी एक भूखंड पर हल चला रहा था जो वस्तुतः उसका नहीं था। विराम। उसी समय वादियों ने आकर मारपीट की, जिसके परिणामस्वरूप प्रतिवादी को शारीरिक क्षतियां पहुंची। विराम। प्रतिवादी की चिकित्सकीय परीक्षा की गई और उसके परिवाद पर वादियों को इसलिए सेशन सुपुर्द किया गया क्योंकि प्रथम दृष्टया मामला उनके विरुद्ध सिद्ध हो गया था। विराम। प्रतिवादी ने इस बात से इनकार किया कि रिपोर्ट अथवा परिवाद मिथ्या थे। विराम। उसने परिवाद इसलिए फाइल किया था क्योंकि उसे क्षतियां पहुंची थी। विराम। उसने इस बात से इनकार किया कि परिवाद विद्वेष के कारण या किसी समुचित अथवा अधिसंभाव्य हेतु के बिना फाइल किया था। विराम। यह भी कहा गया कि वादी संख्या एक से लेकर संख्या चार ने उसी घटना के बारे में उन्हें कारित क्षतियों के लिए नुकसानी हेतु वाद फाइल किया था, जिसमें विचारण न्यायालय द्वारा डिक्री पारित कर दी गई थी, किंतु प्रतिवादी द्वारा अपील करने पर वादियों को दी गई नुकसानी की राशि घटा दी गई थी, जिसके उपरांत उसने उच्च न्यायालय में द्वितीय अपील फाइल की थी जो उस समय लंबित थी। विराम पैरा। वादियों के विरुद्ध प्रतिवादी ने भारतीय दंड संहिता की धारा 323, एक सौ सैंतालीस, एक सौ उनचास और चार सौ सैंतालीस के अधीन दांडिक परिवाद फाइल किया, जिसके परिणाम स्वरूप उनका विचारण सेशन न्यायालय में किया गया। विराम। चूंकि परिवाद मिथ्या और बिना किसी युक्तियुक्त और अधिसंभाव्य हेतु के थे, इसलिए उन्हें दोषमुक्त कर दिया गया। विराम। अपनी प्रतिरक्षा में वादियों को।
बड़ी रकम खर्च करनी पड़ी और उसके मन, शरीर और ख्याति को भी हानि पहुंची विराम। इसलिए उन्होंने प्रतिवादी के विरुद्ध विद्वेषपूर्ण अभियोजन की नुकसानी के लिए वाद फाइल किया विराम। धन्यवाद साथियों।